मैं यहाँ एक अनस्टिच dress के ऊपर कर रही हूँ, बट आप रेडी dress के ऊपर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप इस तरीके की कोई थिक कार्डबोर्ड रख सकते हैं या फिर कोई थिक पेपर के ऊपर रख के पेंट कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं ना तो फ्रेम का यूज़ ज़रूर करें। तो पेंसिल से एकदम लाइट करके साइड से इस तरीके से आपको मार्क करना है। बट अब रेडी dress के ऊपर करते हैं तो ये साइड पे इतना स्पेस रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मेरी स्टिचिंग के टाइम ये काम आएगी इसलिए। अब ये जो लाइन है ये आपको स्केल से ही करना पड़ेगा, क्योंकि लाइन एकदम ही सीधा होना चाहिए। एकदम लाइट करके मार्क करें, मैं सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ थोड़ी डार्क करके कर रही हूँ, नहीं तो बाद में अगर इसकी थोड़ी सी भी हार्श लाइन रह जाती है तो वो बहुत बुरी तरीके से रह जाती है। तो मैं यहाँ वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ, सिर्फ वाइट कलर ही मैं यूज़ करूँगी और ज़्यादा कोई भी कलर यूज़ नहीं करने वाली हूँ। आप चाहे तो अपने आ, कोई भी कलर आप यूज़ कर सकते हैं, दो तीन कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं। और मैं यहाँ फेविक्रिल की Acrylic Colour यूज़ कर रही हूँ, बट आप कोई भी ब्रांड के Acrylic Colour या फिर Fabric Colour भी आप यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में बहुत ईजीली आपको मिल जाएगी, कोई भी लोकल स्टेशनरी शॉप पे आपको मिल जाएगी। और यहाँ मैंने चार नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। देखिए, अगर आपको इससे भी थोड़ी सी ब्रॉड चाहिए ना तो आप छः नंबर की राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। अगर इससे थोड़ी सी पतली चाहिए तो आप दो नंबर का राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। But zero number round brush use मत करें, बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी। ये फ्लावर के लिए तो ज़रूर zero number round brush use करें, या फिर अगर आपके पास थ्री डी आउटलाइनर है तो आप उससा उससे भी काम कर सकते हैं। बहुत छोटी छोटी होगी। तो ये जो लाइन मैं ड्रॉ कर रही हूँ ये भी आप पहले पेंसिल से मार्क करके कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ कोई पेंसिल से मार्क नहीं किया है। बहुत ही ज़्यादा आसान डिज़ाइन है। पहले छोटी सी सर्कल कर लीजिए, उसके साइड पे इस तरीके से कर लीजिए। और इसको आपको ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश से करेंगे ना तो ज़्यादा खूबसूरत होगी, और पतली पतली टाइप की होगी तो ज़्यादा खूबसूरत होगी। या फिर अगर आपके पास नहीं है ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश तो आप दो नंबर राउंड ब्रश से भी कर सकते हैं, क्योंकि हम जब पहले पहले पेंटिंग करते हैं ना, एकदम स्टार्टिंग में हमारे पास बहुत ज़्यादा ब्रश नहीं होती है। मैं बहुत दिन से कर रही हूँ इसलिए मेरे पास है। तो सबसे जो जो ज़्यादा यूज़ होती है वो है ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश, दो नंबर राउंड ब्रश, चार, छः, ये सब बहुत ज़्यादा काम आ जाती है। और फ्लैट ब्रश से भी मैं बहुत काम करती हूँ, तो उसके लिए भी आ, मुझे पर्सनली दो नंबर, चार, दो चार ऑलमोस्ट तो सेम ही है, आ, चार नंबर, छः नंबर या फिर दो नंबर, छः नंबर, आठ, दस बहुत ही ज़रूरी होती है। तो ये देखिए इस तरीके से आपको, आप इसको राउंड ब्रश से भी कर सकते हैं। ये छोटी छोटी जो लिप्स है, मुझे फ्लैट ब्रश पसंद है और इससे काम करना मुझे <laughs> पसंद है, तो इसलिए मैं बहुत ही मैं फ्लैट ब्रश यूज़ करती हूँ। बट ये राउंड ब्रश से भी बहुत आसानी से आपको हो जाएगी।
जहाँ पर मुझे दो लग रही है लीव्स तो मैं दो बना रही हूँ, जहाँ पर लग रहा है ये स्पेस बहुत ज़्यादा है वहाँ मैं तीन कर रही हूँ। आपको लग रहा है अभी कितना सिंपल है, बट थोड़ी देर बाद आप देखना ये कितना गॉर्जियस हो जाएगी। अब स्टेप बाय स्टेप बस फॉलो करना। आप चाहे तो ये जो छोटी छोटी फ्लावर है इसको भी आप कोई भी अलग कलर से बना सकते हैं और ये जो लीव्स है वो भी अलग कलर से बना सकते हैं। बट स्काई ब्लू के ऊपर वाइट की जो ये डिज़ाइन है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने सिर्फ वाइट कलर यूज़ किया है। तो यहाँ अगर आपके पास कोई भी मिरर नहीं है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, ये सिर्फ उनके लिए, बट मैं यहाँ मिरर यूज़ करके आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, ये बाकेट में आपको मिल जाएगी लोकल स्टेशनरी शॉप पे। और ये है फैब्रिक ग्लू, ये इसको चिपकाने के लिए। बट ये आफ्टर वॉश कुछ भी नहीं होती है, अब आप हाथ से वॉश करें, ये इस तरीके से रहेगा। बस थोड़ी सी लीजिए और इसको प्रेस कर दीजिए। और अगर आपके पास मिरर नहीं है तो इस टाइप के भी आ, आपको डिज़ाइन करके भी बना सकते हैं। बट मैं यहाँ सिर्फ आपको दिखाने के लिए वो कर रही थी, मैं यहाँ सारे मिरर में ही करूँगी। तो इसके साइड पे जो हमने मार्क की थी ना पेंसिल से, और एक मार्क उसके ऊपर से करना है ताकि लाइन एकदम सीधा हो। अगर आपके पास मिरर नहीं है तो उस टाइप से जैसे मैंने की थी उस आ, उस टाइप से भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहेगा। और ये आप हाथ से ही हमेशा वॉश करें। और ये कलर देख सकते हैं, ये थ्री डी आउटलाइनर है, ये आ, कैमल की है, बट आप कोई भी ब्रांड की जैसे फेविक्रिल की भी आपको मिल जाएगी मार्केट में। इससे क्या होती है, थोड़ी जल्दी हो जाती है, नहीं तो आप राउंड ब्रश से और वाइट Acrylic Colour से भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, मिरर को अच्छे से ड्राई होने दीजिए, उसके बाद ही करना। पहले इस तरीके से सर्कल कर लीजिए, उसके साइड पे इस तरीके से करना है। बहुत ही ज़्यादा आसान है, बट इतना ज़्यादा खूबसूरत, मुझे पर्सनली इतना पसंद आई। बट मैं पहनने के बाद इसको नहीं दिखा सकूँगी आपको क्योंकि इसकी आ, कटिंग हो गई, स्टिचिंग अभी भी कंप्लीट नहीं हुई है। अगर आप मेरी व्लॉग की चैनल देखेंगे तो ज़रूर आप देखेंगे बाद में इसको पहन के मैं व्लॉग करने वाली हूँ। तो ये जो ये डायमंड शेप की है, ये भी अगर आपके पास नहीं है तो राउंड शेप का भी यूज़ कर सकते हैं।
देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। इतना आसान डिज़ाइन बट इतना ज़्यादा खूबसूरत। आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, आपको भी बहुत पसंद आएगा, बहुत गॉर्जियस भी है। दिवाली में आप इसको ट्राई कर सकते हैं कोई भी प्लेन टॉप के ऊपर जो एकदम सिंपल हो। आप पुरानी भी कोई भी टॉप के ऊपर भी इसको बना सकते हैं। ऐसा हमेशा नहीं होती है कि आप हमेशा कोई नई चीज़ों के ऊपर ही, नई dress के ऊपर ही इसको ट्राई कर सके। कोई पुरानी जो एकदम प्लेन हो उसके ऊपर भी आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। या फिर आप ब्लैक के ऊपर अगर आप इसको ट्राई करते हैं ना तो गोल्डन कलर भी बहुत अच्छा लगेगा। या फिर वाइट के ऊपर अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो रेड कलर से ज़रूर करना, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो ये जो साइड पे जो डिज़ाइन है ये ऑप्शनल है, अगर आपको इतना ज़्यादा गॉर्जियस नहीं पसंद है तो मत करें, बट अगर आपको थोड़ी सी पसंद है गॉर्जियस और ज़्यादा तो इसको ज़रूर करें, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आई I mean mean, ये करने के बाद और ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो मैं आपको बोलूँगी आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे ना तो लाइक ज़रूर कर देना, मुझे भी अच्छा लगेगा। और अगर आपको इस टाइप की वीडियोस देखना पसंद है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ये देखिए कंप्लीट हो गई। ओ माय गॉड, ये कितना खूबसूरत है। Thank you so much for watching, take care, bye.